नेक्स्ट हम देखते हैं हमारा जो टॉपिक है डाइलेक्ट्रिक एंड their polarization. तो डाइलेक्ट्रिक और polarization के बारे में हम पढ़ेंगे। तो डाइलेक्ट्रिक आपके लिए कोई नया टॉपिक नहीं है। आप प्लस टू में हो गए हैं तो आप सोच रहे होंगे डाइलेक्ट्रिक कोई नया टॉपिक है, बिल्कुल नहीं। डाइलेक्ट्रिक आपने पढ़ा है। अब आप सोच रहे होंगे फिजिक्स की पहली यूनिट, नहीं, हमने डाइलेक्ट्रिक पढ़ा है और बहुत पहले से पढ़ा। डाइलेक्ट्रिक का जनरल मतलब मैं आपको बताता हूँ, इंसुलेटर होता है जिसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती। और अभी हमने जब electric field किया था तो उसमें क्या पढ़ा था, उसमें ये पढ़ा था electric field line conductor को छोड़कर किसी में से भी पास हो सकती है। Inside the conductor electric field zero, conductor के अंदर electric field क्या होता है, जीरो होता है, ये हमें पता है। तो वहीं पर हमें डाइलेक्ट्रिक पढ़ना है। Dielectric is a non conducting आप बोल सकते हो, इंसुलेटर बोल सकते हो। एग्जाम्पल आप दे सकते हो, रबड़ हो गया, वुड हो गया, प्लास्टिक हो गया, वाटर प्योर में अगर हम बात करें तो, अगर आप इम्प्योर वाटर लोगे तो वो कंडक्टर का काम करेगा। This is not dielectric, आपको ये ध्यान रखना है। फिर हम डाइलेक्ट्रिक के टाइप पढ़ेंगे यहाँ पर। तो पहले डाइलेक्ट्रिक की डेफिनेशन जैसे मैंने बताई उसको आप थोड़ा लेंथी करने के लिए यहाँ से देख सकते हैं। देखिए डाइलेक्ट्रिक के अंदर polarization क्या होता है, एक सब्सटेंस होता है does not allow to the pass of electricity, allow the flow of charge through but permit them exert electrostatic force. उसमें से इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स तो पास हो सकती है बट इलेक्ट्रिक चार्ज पास नहीं होगा। One another through it, it is essential and insulator. ये कंडीशन है कि ये इंसुलेटर होना चाहिए क्योंकि डाइलेक्ट्रिक का मतलब ही इंसुलेटर होता है, यहाँ पे आप कंडक्टर नहीं ले सकते, ठीक है। Can be polarize small localize displacement of charge. Displacement of charge, जैसे ही चार्ज वहां से मूव करेंगे तो वहां पे उसको हम आ, क्या कर सकते हैं, पोलराइज कर सकते हैं। इसकी जगह आप इजी लैंग्वेज में लिख सकते हो dielectric and insulating material which transmit electronic effect without conducting, यानी कि उसमें से करंट पास नहीं होगा बट इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट को शो करके देगी हमें। तो एग्जांपल के तौर पे यहाँ पर आप वाटर एग्जांपल ले सकते हो, वैक्स हो गया, ग्लास हो गया, रबड़ हो गया, वुड हो गया, प्लास्टिक हो गया, एटसेट्रा, ये डाइलेक्ट्रिक है। तो डाइलेक्ट्रिक जो मेरे हाथ में मार्कर, तो हम कहेंगे ये भी क्या है, डाइलेक्ट्रिक है, because it is non conducting material. It is, it means electric field line pass through, इसमें से क्या हो सकती है, पास हो सकती है, but in case of conducting material electric field line does not pass. आगे हम पढ़ते हैं जो हमारे पास डाइलेक्ट्रिक है वो टू टाइप्स में होता है, टाइप्स ऑफ डाइलेक्ट्रिक, एक पोलर डाइलेक्ट्रिक, एक non polar dielectric. Types of dielectric ये आपको समझना पड़ेगा। अब पोलर और नॉन पोलर भी आप प्लस वन में केमिस्ट्री में पढ़ चुके हैं, ठीक है, जहां पर आपने लंदन फोर्स पढ़ी थी, dipole dipole, dipole induce dipole, ठीक है, डाइपोल और आयनिक के बीच में आपने, ठीक है, ये फोर्सेज आपने वहां पे पढ़ी थी। तो वही यहाँ पर है डाइलेक्ट्रिक पोलर में और नॉन पोलर में। अब पोलर क्या होता है हम आज फिजिक्स के अकॉर्डिंग समझेंगे। जनरली तो पोलर क्या होता था, जो हल्का सा पार्शियली चार्ज ले लेता था, जैसे HCl हो गया, डेल H के ऊपर देखो बना के दिखाता हूँ आपको, थोड़ा याद आ जाएगा। हम HCl करते थे केमिस्ट्री के अंदर, तो यहाँ पे डेल नेगेटिव और del positive, because we know that this is more electronegative and this is less electronegative, it means it can attract electron, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन को क्या कर सकता है, अट्रैक्ट कर सकता है, कहाँ से, जो हाइड्रोजन के पास थे। और यहाँ से हम इनकी जो बॉन्डिंग भी करते थे वो भी कुछ ऐसी होती थी, पहले बीच में होते थे इनके इलेक्ट्रॉन, आफ्टर that कुछ टाइम के बाद क्लोरीन की तरफ मूव कर जाते थे, पूरा नहीं कहेंगे बट कुछ टाइम बाद। तो यहाँ से हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन दूर नजर आते थे हमें, तो हम ये मान के चलते थे कि जो क्लोरीन है उस पर हल्का सा क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज आ गया, और जो यहाँ पर हाइड्रोजन है उस पर हल्का सा पॉजिटिव चार्ज आ गया, ये हम मानते थे, ठीक है। होता भी ऐसा ही है, तो इसको हम पोलर बोलेंगे। तो यहाँ पर फिजिक्स में आपको क्या करना है, जो इनका coincide है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज को हमें देखना। पॉजिटिव प्रोटॉन होते हैं और नेगेटिव क्या होते हैं किसी भी एटम में, इलेक्ट्रॉन। बिकॉज एक ये डाइलेक्ट्रिक सब्सटेंस है तो है तो मैटर ही ना, और अगर कोई भी चीज़ मैटर की बनी हुई है तो we know that अगर ये मैटर का बना हुआ है तो मैटर में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन भी होते हैं, प्रोटॉन भी, क्योंकि एटम होते हैं और एटम से ही हर चीज़ बनती है। तो यहाँ पे देखिए पोलर dielectrics क्या होते हैं, a molecule in which the centre of mass of positive charges, proton कह सकते हो, एक ही बात है, does not coincide with the centre of mass negative charges. ये coincide नहीं होंगे पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज, ये बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है। और अगर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज coincide नहीं होंगे तो इसका मतलब ये क्या है, पोलर है। इसमें एग्जांपल आप वाटर, अल्कोहल, HCl, कोई भी अलग जिनमें dipole moment जिनका होता है, ठीक है, हम ये कह सकते हैं। तो ये अल्कोहल है, OH नेगेटिव आता है, जनरली ग्रुप ले रखा है वैसे ही, ठीक है, तो फ्री है ये। तो अगर हम HCl की बात करें तो एक H हो गया, एक Cl हो गया, ये Cl है, ये H है, ठीक है, तो ये हमारा HCl है, तो पोलर है। You know that this is delta positive and this is delta negative, but हम इस तरीके से नहीं करें। वाटर की बात कर लें तो यहाँ पे O होता है, ये H, ये H, you know that, ऐसे बॉन्डिंग होती है। इनका वाटर का एंगल भी पता हमने one zero five, one zero four point five degree होता है। तो ये हमारा O है, ये H है और ये क्या है, H है। तो ये हमारा पोलर है जिनका सेंटर ऑफ मास coincide नहीं करता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यहीं पे यही है। डेफिनेशन अगर आपके पास आ जाए, a molecule in which centre of mass of positive charge यानी कि proton does not coincide with the centre of mass negative charge, इनके जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज है वो coincide नहीं होंगे। ये आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान से समझना है। एग्जाम्पल हमने कर लिए। अब नॉन पोलर की बात करें तो यहाँ पे डज not हटा देंगे बस, बाकी same. A molecule in which the centre of mass of the positive charge mean proton coincide with the centre of mass of the negative charge, ठीक है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन भी हम कह सकते हैं, is called non polar dielectrics. तो ये भी हमने केमिस्ट्री में पढ़ा हुआ है कि जो नॉन पोलर है जैसे H2 हो गया, N2 हो गया, Cl2 हो गया, क्योंकि इनके पास सेम चार्ज होता है। अब H H से electrons नहीं छीन सकता है। जैसे बना के दिखाते हैं आपको, ये H और H के बीच में बॉन्डिंग होती है, you know that electron share करते हैं one and one, both have same strength, इन दोनों की स्ट्रेंथ क्या है, सेम है। It means it can not attract electron, it is not also, ना तो ये अट्रैक्ट कर सकता ना ना ये रिपेल ना ये। तो इसका मतलब क्या है, दोनों की स्ट्रेंथ सेम है तो दोनों पे कोई चार्ज नहीं होगा, मतलब ये पोलर करेक्टर शो नहीं करके देगा। सेम N2 की अगर हम बात करें तो आपने पढ़ा N2 के बीच में ट्रिपल बॉन्डिंग होती है, तो इसमें भी CH4 है, जैसे आपने पढ़ा होगा C, हाँ, एक ये, ये तो इसका आएगा, यहाँ पे चार H हैं, ये चारों के चारों H हैं, यहाँ पर आप बना सकते हैं। तो ये हमारे पास किसके एग्जाम्पल है, नॉन पोलर के एग्जाम्पल है। ये आपको समझ में आ गया, जिसका centre of mass of the positive charge और of the negative charge coincide कर जाए तो नॉन पोलर, और नहीं करे तो पोलर। क्लियर। तो अब जो हम नेक्स्ट करेंगे उसको हम देखते हैं, जो हमारे पास ये जो पोलराइज करते हैं, ठीक है, एक्सटर्नल electric field में रखकर किसी चीज़ को, तो वो पोलराइज कैसे करते हैं, तो उसको हम नेक्स्ट देखते हैं। तो जैसा कि हमारा नेक्स्ट टॉपिक हमने बोला था, देखिए कि polarization of non polar and polar dielectric in an external electric field. अब हमने पोलर पढ़ा, नॉन पोलर पढ़ा डाइलेक्ट्रिक में। तो पोलर क्या था, जिनके जो सेंटर थे वो coincide नहीं थे, और जो नॉन पोलर थे उनके सेंटर क्या है, coincide है, पॉजिटिव का और नेगेटिव का। उसको हम यहाँ समझेंगे। जब हम उनको electric field में रखते हैं, वो भी एक्सटर्नल electric field में, आफ्टर that वो क्या होते हैं, पोलराइज होते हैं, उससे पहले वो पोलराइज नहीं होते हैं। तो देखिए हम इन केस ऑफ पोलर ले लेते हैं, पोलर। तो पोलर में we know that a molecule which have the center of mass of the positive does not coincide center of mass of the negative. Negative और पॉजिटिव दोनों चार्ज हैं, यानी कि इनके जो सेंटर ऑफ चार्जेस हैं वो coincide नहीं करेंगे मास के ऊपर। तो पोलर में हम पोलर dielectrics को समझ रहे हैं, इसको समझिए पोलर dielectrics होता क्या है। तो हमारे पास जब हमने external electric field E naught generally हम कंसीडर करते हैं, आप कुछ भी कंसीडर कर सकते हैं, E naught is equal to zero, it means हमने एक सरफेस कंसीडर कर लिया ये वाला, और इस सरफेस पे हमारा जो एक्सटर्नल electric field है वो जीरो, हमने बाहर से कोई electric field नहीं दिया है। और उसके बाद हमने जो यहाँ पर हमारे डाइलेक्ट्रिक पड़े हुए थे उनके जो चार्ज कोइंसाइड नहीं थे उनको देखा तो रैंडमली पड़े हुए थे। जैसे ये है positive negative, positive negative, negative positive, negative positive, mean कोई कहीं भी नेगेटिव पॉजिटिव, पॉजिटिव नेगेटिव। कब? जब हमने इसको कोई एक्सटर्नल electric field नहीं दिया। आफ्टर सम टाइम हमने इसको electric field में यहाँ से उठाया और electric field में रखा, या फिर हमने यहीं पे लगा के इलेक्ट्रोड इसके बीच में electric field अप्लाई कर दिया। अब क्या होगा, जैसे ही हम इसमें electric field अप्लाई करते हैं, देखिए after apply electric field does not equal to zero, electric field हमारा जब क्या ना हो, जीरो ना हो, तो क्या होगा, जब हमने इसमें कुछ अप्लाई कर दिया electric field, it means external electric field is not zero, therefore हमें पता है जो electric field लाइन है वो मूव करती है positive charge to negative charge. It means अगर वो पॉजिटिव टू नेगेटिव मूव कर रही है तो पॉजिटिव को क्या करेगी, रिपेल करेगी, और नेगेटिव को क्या करेगी, अट्रैक्ट करेगी। आफ्टर सम टाइम हम देखेंगे यहाँ पर तो क्या वैल्यू आई वो देख लीजिए। हम यहाँ पर इसमें पोलर कर लेंगे और उधर नॉन पोलर। तो हमने जैसे electric field दिया इसमें, तो यहाँ पे इस सरफेस में बाद में क्या हो, जब electric field हमारा जीरो नहीं है, then after applied external electric field, we know that electric field line move positive to negative, it means it repel positive charge and attract negative charge. They have an particular direction. ये सारी की सारी चीजें पर्टिकुलर डायरेक्शन में आ जाएंगी। कैसे? तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स है, सारी की सारी हमारे पास पर्टिकुलर डायरेक्शन में कैसे आ जाएगी, पॉजिटिव नेगेटिव, और यहाँ पे पॉजिटिव से पॉजिटिव नहीं होगा, ये बदल जाएगा, चाहे ऐसे ही पड़ा हो बट it means ये ऐसे हो जाएगा। सॉरी पॉजिटिव तो था ही, क्या हो जाएगा ये negative positive. Clear? Because positive charge क्या होगा, रिपेल होगा। पहले एक्सटर्नल electric field नहीं था, इनके बीच में गैप प्रॉपर था, तो इससे कोई रिपल्सन नहीं थी, मतलब रिपल्सन थी लेकिन बट गैप इतना ज़्यादा था कि रिपेल नहीं कर पा रहा था। बट इस गैप में भी electric field है, it means positive क्या करेगा, उसको रिपेल करेगा। और यहाँ पे ये नेगेटिव था तो it means ये यहाँ एज it is रह जाएगा ठीक तरीके से, ठीक है। यहाँ पे ये नेगेटिव है तो यहाँ पे electric field आपने दिया है तो इट, it means इसकी जो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन बन जाएगी। तो after applied electric field, electric field is does not equal to zero, polar dielectrics polarize, ये क्या हो जाएगा, पोलराइज हो जाएगा, ऐसे पोलराइज होता है। अब नॉन पोलर की बात कर लेते, देखिए नॉन पोलर dielectrics, इसकी डेफिनेशन हमने क्या पढ़ी थी, a molecule which centre of mass positive, uh, of the positive charge और नेगेटिव चार्ज, ठीक है, coincide. क्या है ये, positive charge coincide with the centre of mass of negative charge. तो यहाँ पे coincide करेंगे, coincide कैसे करेंगे देख लीजिए, वही कंडीशन हमें if external electric field is zero, अगर हमने इसको एक्सटर्नल electric field नहीं दिया, इट मीन्स यहाँ पे ये नॉन polar molecule हमारे पास पड़े हुए हैं, ठीक है, positive negative positive negative positive negative positive negative positive negative positive negative, coincide है ना, तो ये साथ में पड़े होंगे, दूर नहीं होंगे, ठीक है। तो उसके बाद अगर हमारा एक्सटर्नल electric field हम इस पे अप्लाई करते हैं, after applied electric field, we know that electric field line move positive to negative, it means it repel positive charge and attract negative charge. After some time ये भी ऐसे हो जाएंगे। तो ये हमारा टॉपिक था जिसमें क्या है हमारे पास कि नॉन पोलर और पोलर dielectrics को पोलराइज कैसे करते हैं एक्सटर्नल electric field में। जब उसको बाहर से हम electric field अप्लाई करते हैं तो वो पोलराइज हो जाते हैं। ये पोलराइज है, ये नॉन पोलराइज है, समझ में आया? ये पोलराइज है, ये नॉन पोलराइज है। हाँ पोलर है, ये पोलर डाइलेक्ट्रिक है, बट अब पोलराइज हुआ है ये। कब? जब हमने इसमें electric field दिया, कुछ जीरो नहीं था जब हमारा electric field, देन ये पोलराइज हुआ, इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन में पोलराइज हो गया। नॉन पोलर है तो सेंटर coincide कर रहे हैं, देख लीजिए। पोलर है तो सेंटर coincide नहीं कर रहे हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर हमें पता लगता है, तो it means polar and non polar dielectric both developed a net dipole moment. अब dipole moment क्या होता है इसके हम ऊपर पढ़ेंगे, ठीक है। और dipole moment हमने जो पढ़ा है इसको हम समझेंगे। तो dipole moment तो हमने वैसे पहले ही पढ़ा हुआ, लेकिन अब दोबारा पढ़ेंगे। जो dipole moment होता है वो charge into distance, electric dipole हमने कैलकुलेट किया था, ठीक है। और dipole moment क्या निकाल, जो चार्ज है उसकी अगर हम उसकी डिस्टेंस से क्या कर दें मल्टीप्लाई, दोनों जो चार्ज है तो चार्ज का तो मैग्नीट्यूड यहाँ पर सेम होता है, तो कोई भी चार्ज आप उठा के क्या कर सकते हो, उसकी मल्टीप्लाई करते हो उनके बीच के डिस्टेंस से, तो वो dipole moment आ जाएगा। तो dipole moment डेंसिटी भी हम निकाल सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देख लीजिए, both developed and net dipole moment in the presence of external, in the presence of external electric field is called polarization of dielectric. इस तरीके से ये हमारा टॉपिक हो जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास polarization डेंसिटी। तो नेक्स्ट टॉपिक आप देख लीजिए, टॉपिक है हमारा polarization डेंसिटी। अब polarization डेंसिटी के जब हमने इसको पोलराइज किया तो हमें इतना तो पता होगा जो हमने सरफेस लिया है या जो वॉल्यूम लिया है वो कितना है। तो dipole moment per unit volume, induced dipole moment भी बोल सकते हैं, induced dipole moment per unit volume. Induced dipole moment हमारा यहाँ से पी से रिप्रेजेंट होता है। Induced dipole moment per unit volume is called polarization density. तो इंड्यूस्ड dipole moment, तो dipole moment develop by में वॉल्यूम, हमें क्या करना है, dipole moment डेवलप बाय में वॉल्यूम हमें यहाँ पर करना है, कर दिया। तो अब dipole moment हमें पता है कितना होता है। हम dipole moment की बात करें, डायपोल पूरा लिख देते हैं, चलो dipole moment समझते हैं। यहाँ पर चार्ज इनटू डिस्टेंस होता है, ठीक है। और वॉल्यूम की बात करें तो volume you know that, volume को हम ऐसे लिख सकते हैं एरिया इनटू डिस्टेंस, ठीक है। तो यहाँ पे हम पुट करते हैं charge into distance by area into distance. Distance से डिस्टेंस क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो पी polarization हमारा जो रहेगा, डेंसिटी को हम कैलकुलेट करेंगे चार्ज बाई एरिया, और इसको सिग्मा पी से, सॉरी सिग्मा पी से रिप्रेजेंट कर देंगे। और it means we can say that charge by per unit area, charge per unit surface area is called polarization density. तो यहाँ से आपको polarization डेंसिटी निकालनी तो बहुत इजीली कैलकुलेट हो जाएगी, कुछ भी नहीं है। जो आपने पोलराइज किया था तो पोलराइज करने के बाद हमें क्या करना है, dipole moment per unit volume, कितना वहाँ पे dipole moment था, तो dipole moment भी हम पहले से जानते हैं। तो dipole moment क्या था, चार्ज इनटू में डिस्टेंस बिटवीन टू चार्जेस, तो उनके बीच का डिस्टेंस और चार्ज को अगर हम मल्टीप्लाई कर देते तो ये बन जाएगा। अगर इसकी यूनिट बनाए तो इजीली बना लोगे, चार्ज कूलाम में होता है, एरिया मीटर स्क्वायर में होता है। सिग्मा पी से भी इसको रिप्रेजेंट किया जा सकता है, किसको, polarization डेंसिटी या polarization डेंसिटी जिसको हम कहते हैं, उसको पी से भी आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये हमारा।